हलो फ्रेंड्स आज हम सोयविन की चाप बनाएंगे यह राम से घर में बन जाती है और यह खाने में बजार वाली चापों से बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है इनको बनाने के लिए आप बराबर मात्रा में लोबिया और सोयविन का चूरा यानी न्यूट्रीरा ले ले लेंगे उनको पूरी रात भी बोलेंगे और फिर उन्हें सुबह निचोड कर पीस लेंगे कर दो है तो इसमें थोड़ा सा मैदा वाली तो इसमें थोड़ा सा और एड़ कर सकते हैं ये डो तैयार हो गया है इतने में एक बरतन में पानी उबालने रख देंगे और सरफेस पर ज्यादा सा मैदा डाल कर जो हमने डो बनाया था उसकी लोई बनाएंगे और इसे बिल्कुल हलके हातों से बेलेंगे झाल कर जा दो बनाएंगे का जो दो मैं झाल कर दो झाल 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 जैसे ही इन चापो को निकालेंगे निकालने के तुरल्ट बाद ठंडे पानी में इनको डीप कर देंगे यह हमारी चाप तेयार हो चुकी है आप इनको 15-20 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं यह बजार से बहुत ही टेस्टी होती हैं इसमें सोया बीन होता है तो सोया बीन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है अगर आपको डिश पसंद आई हो तो इसे लाइक और करें और कमेंट्स करना ना भूले थैंक यू फो वाचिंग